हेलो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में सॉल्व करेंगे class 7 Chapter 11 perimeter and area के Exercise 11.2 का क्वेश्चन नंबर 8। देखिए ए बी सी एक isosceles ट्राइंगल है एंड उसमें ए बी ए सी दोनों आपको 7.5, डायग्राम में देखिए दोनों कितना है 7.5 सेंटीमीटर दे रखा है। B C is 9 centimetre, B C 9 centimetre है। Height A D from A to B C is 6 centimetre, A D कितना है आपको 6 सेंटीमीटर हाइट। आपको फर्स्ट ऑफ ऑल एक area है, ट्राइंगल area फाइंड करना है किस ट्राइंगल का, ए बी सी का। ए बी सी एक ट्राइंगल है, उसका area फाइंड आउट करना है एंड उसके अलावा हाइट फाइंड आउट करनी है सी से ए बी पे। दिस मीन्स जो ये परपेंडिकुलर हाइट है CE, ये फाइंड आउट करना है एंड ये परपेंडिकुलर किस पे है, ए बी पे फाइंड आउट करनी है। तो आपको इसमें दो चीज़ें फाइंड आउट करनी है। First of all area find out करना है, सेकंड आपको क्या फाइंड आउट करना है इसमें CE फाइंड आउट करना है। तो हम पहले फर्स्ट फाइंड आउट कर लेते हैं। देखिए आपको area फाइंड आउट करना है, बेस पता है, हाइट पता है, तो ये दोनों लेंगे। अगर आप सेकंड वाला बेस लेते हो area फाइंड आउट करने के लिए, ए बी लेते हो एंड उसके साथ सी ई, सी तो हमें पता ही नहीं तो हम कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए हमें क्या करना पड़ेगा, बेस लेना पड़ेगा बी सी एंड उसके साथ हाइट आपको पता है ए डी 6 सेंटीमीटर, तो आपको दोनों पता है, बेस भी हाइट भी, तो हम सबसे पहले area ऑफ ट्रायंगल फाइंड करेंगे इनकी हेल्प से। Solution, here base B A S E, base कितना है B C is equal to 9 centimetre. Height H E I G H T, height is AD and this is 6 centimeter. Therefore area of triangle कितना हो जाएगा, area of triangle ABC हो जाएगा हमारे पास half into base into height formula होता है and half base is 9, height is 6, calculation कर लेंगे उसके बाद हमारे पास आंसर आ जाएगा 2, 2 3 जा 6, न्यूमरेटर में बचा 9 इंटू 3, डिनोमिनेटर में कुछ भी नहीं हमारे पास, तो ये हो गया 9 3 जा 27 centimetre square is the area of triangle ABC. Base BC height AD, तो area फाइंड आउट हो गया हमारे पास एबीसी का। अब इसका यूज करके हम फाइंड आउट करने वाले हैं सेकंड। सेकंड क्या, ए बी आपको पता है, area ऑफ ट्राइंगल आपको पता है, CE that means height find out करने। तो solution स्टार्ट करते हैं। हेयर सेकंड पार्ट के लिए है ना, तो here base B A S E, base A B is equal to 7.5 centimetre and area of triangle आपने पहले फाइंड आउट कर लिया, area of triangle A B C and वो हमने ऑलरेडी फाइंड आउट कर लिया, दिस इज 27 सेंटीमीटर स्क्वायर।
फॉर्मूला लगा, इसका फॉर्मूला लगाएंगे ट्रायंगल का, Area ऑफ ट्रायंगल का फॉर्मूला हाफ इंटू में base into height, base into height, this means 27, half into base is 7.5 and height is CE। Height कितनी है CE, जो कि हमें फाइंड आउट करनी है, इसको टू 27। CE फाइंड आउट करनी है तो 2 चला जाएगा मल्टीप्लाई में, because 2 is in the denominator, जब आप राइट हैंड साइड में लेके जाओगे, एंड 7.5 आएगा आपका डिनोमिनेटर में। कैलकुलेशन कर लेते हैं, पॉइंट रिमूव करेंगे तो कितना हो जाएगा, पॉइंट हटाए यहाँ से तो न्यूमरेटर में आ गया 10। सॉल्व कर लेते हैं, देखिए किस किस से कैंसिल आउट हो रहा है, 3 से, 3 टू ज़ा सिक्स, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, उसके बाद 5 से फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, इतना हो गया। न्यूमरेटर न्यूमरेटर की मल्टीप्लाई कर लेते हैं, न्यूमरेटर न्यूमरेटर कितना है आपके पास, nine into two into two and denominator में 5 है, दिस मीन्स नाइन फोर ज़ा thirty six by five and point में कन्वर्ट करने के बाद कितना हो जाएगा ये फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव। ओके कर लेते हैं ब्लैक स्क्रीन पे, 36 को करना है 5 से, है ना, तो फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, वन जीरो पॉइंट लग जाएगा, फाइव टू ज़ा टेन, कितना हुआ 7.2। कितना आंसर आ गया आपके पास 7.2 एंड ये CE है, हाइट है, that means this will be in the centimetre, centimetre square में नहीं आएगा क्योंकि आपको सेंटीमीटर इधर के सभी मीटर वगैरह नहीं है कुछ भी, है ना। तो कितना आंसर आ गया 7.2 सेंटीमीटर। तो CE फाइंड आउट कर लिया। अर्लियर स्लाइड में हमने Area फाइंड आउट कर लिया था ट्रायंगल का, ये दो चीजें हमें फाइंड आउट करनी थी। Okay, thank you.